बाउंस ने इलेक्ट्रिक स्कूटर की बाजार में इंट्री करते हुए इंफिनिटी E1 इलेक्ट्रिक स्कूटर को लॉंच कर दिया है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को खरीते वक्त ग्राहक के पास दो विकल्प होंगे पहला कि वह इसे बिना बैटरी और बिना चार्जर के खरीदे और दूसरा विकल्प होगा कि वह इसे बैटरी और चार्जर के साथ खरीदे हाला कि दोनों स्थितियों में इलेक्ट्रिक स्कूटर के कीमत अलग-अलग रहेगी ग्रहक महज 499 रुपे में स्कूटर को बुक कर सकते हैं अगर आप बिना बैटरी और बिना चार्जर वाला Bounce Infinity E1 लेते हैं तो कंपनी के ओर से आपको बैटरी स्वैपिंग की फैसिलिटी मिलेगी इससे आपको बैटरी चार्ज करने की जरूरत नहीं होगी जिसे आप उसे बैटरी स्वैपिंग फैसिलिटी से स्वैप करा सकेंगे हाला कि जाहिर है कि कंपनी सुविधा के लिए कोई कीमत तै करेगी बैटरी और चार्जर के साथ वाले Bounce Infinity E1 की दिल्ली में एक स्षोरूम कीमत 68,999 रुपे रखी गई है वहीं गुजरात में 69,999 रुपे महारास्ट में 79,999 रुपे राजस्थान में 72,999 रुपे करनाटक में इसकी कीमत 68,999 रुपे रखी गई है और अन्य राज्यो में 89,999 रुपे कीमत रखी गई है हाला कि बिना बैटरी और बिना चार्जर वाले Bounce Infinity E1 की केमत का अभी खुलासा नहीं हुआ है लेकिन कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार यह 45,000 रुपे के करीब हो सकती है Bounce Infinity E1 में 2K WHR 48V बैटरी पैक है इसमें 3 राइडिंग मोड्स ड्रैक मोड, इको मोड और पावर मोड है पावर मोड में इसकी टॉप स्पीड 65 किलोमीटर पर आवर है इसके अलावा इको मोड में सिंगल चार्ज में यह 85 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज देता है इसे डार्क ग्रे, ओफवाइट, रेट, वाइट और ब्लैक जैसे कलर ओप्शन में पेश किया गया है बाजार में Bounce Infinity E1 का मुकाबला, Ola S1 और Ola S1 Pro, TBS iCube, Ather 450 और Bajat Chetak EVC होगा News Wing की Bureau Report बाजस के स्कंट ळाण मैं कोुनשה, बाजस करस्थान में राखना में तो बहुत कर से πम करेंदाया I had selected my son to start with the coding classes, so I researched it online I got through all the reviews and everything then I got in touch with Whitehat representatives and I was very happy with the progress and how he was doing So, I thought that why not to implement it in our schools so that all the students are able to learn you know this thing I started coding because we can make our thoughts real we can interact with the computer White Hat Junior is helping me to create a web browser and I think on this part White Hat is actually leading you know on this coding platform it is definitely a very good platform and one should implement in every school